वही पुराना बोरिंग सा नाश्ता या फिर बोरिंग सी रेसिपी खा खा कर अगर आपका दिल बिल्कुल बोर हो चुका है तो बस आज मैं नया सा एकदम टेस्टी सा ब्रेकफास्ट रेसिपी लेकर आई हूँ दोस्तों, जो कि बनाने में बेहद आसान है और खाने में तो है ही लाजवाब। तो चलिए देख लेते हैं एक बार इसकी रेसिपी। तो पहले तो हम इसके अंदर के लिए स्टफिंग तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने जो है ना ऑयल डाल दिया है पैन में, गैस पर रख दिया है, आधी चम्मच डाल दिया है इसमें जीरा, आधी चम्मच डाल देंगे हम इसमें छोटी वाली राई और एक चम्मच डाल देंगे इसमें धुली उड़द की दाल। और इधर मैंने हरी मिर्च ले ली है दो और चिली फ्लेक्स ले ली हैं, दोनों ही एक साथ डाल दूँगी। एक बड़ा साइज़ का मैंने प्याज बारीक काट के डाल दिया है और बस इनको हल्का सा हम जो ना सॉफ्ट करेंगे इसको। अच्छा यहाँ पर जो है ना सब्जियों को जो भी हम सब्जियाँ डालेंगे ना इसमें उनको ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है, बस हल्का सा इनको इस तरह से ही इनको फ्राई कर लेंगे। हाफ़ टी स्पून मैंने अदरक डाल दिया था, कैप्सिकम डाला है इसमें जो कि मैंने एक लिया है कैप्सिकम, स्वीट कॉर्न ले लिए हैं हाफ़ कप के करीब। और यहाँ पर मैं एक चम्मच इसमें हम डालेंगे जीरे का पाउडर और एक चम्मच इसमें चाट मसाला डालेंगे और आधी चम्मच इसमें डालेंगे नमक। नमक यहाँ पर आप टेस्ट के अकॉर्डिंग कीजिएगा। और मैं इसमें थोड़ी सी डाल दूँगी काली मिर्च का पाउडर। और यहाँ पर मैंने उबले हुए आलू मैश करके डाल दिए हैं, जो कि मेरे हैं तीन तीन आलू मैंने अच्छे से मैश कर लिए हैं, वो इसमें मिक्स कर लूँगी। अब ये सारी चीज़ों को अच्छे से हम इस तरह से इनको मिक्स कर लेंगे। ज़्यादा ज़्यादा नहीं दबाना है, हल्का हल्का सा इनको मिक्स करते हुए बस यहाँ पर ये अब बिल्कुल तैयार है। तो गैस का फ्लेम यहाँ पर आप ऑफ़ कर देंगे और उनको साइड में रख देंगे। चलते हैं अब बनाएँगे मैदे का एक पेस्ट। तो यहाँ पर मैंने एक कप ले लिया है मैदा, इसमें आधी चम्मच के करीब मैंने डाल दी है पिसी हुई चीनी और थोड़ा सा नमक डाल दिया है। दही डाल देंगे तीन चम्मच के करीब और इसको अच्छे से हम मिक्स करेंगे। और इसमें एक कप मैंने ले लिया है नॉर्मल टेम्परेचर में रखा हुआ दूध और दूध थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसका एक सॉफ्ट बैटर तैयार कर लेंगे। तो एक बार में सारा दूध नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा डालते हुए इसको मिलाते जाएँगे और इसके लम्स जो है ना हम हटाते जाएँगे। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए, अच्छे से मिलाते जाएँगे। और ये थोड़ा सा दूध बचा है ना, पूरा एक कप इसमें दूध डाल दिया है मैंने सारा इसमें। और ये अभी भी जो है ना मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है बैटर, तो इसमें दो चम्मच के करीब मैं इसमें पानी मिला दूँगी। और बस ये एकदम बैटर एकदम तैयार है। तो इसकी कंसिस्टेंसी हमें इसी तरह से रखनी है। आप देख रहे हैं ना एकदम स्मूथ जैसे ड्रॉप ड्रॉप करके गिर रहा है। तो एक धार सी लंबी सी गिरे तो समझ लीजिए बैटर तैयार है। यहाँ पर हमने थोड़ी सी काली मिर्च डाल दी है इसमें, काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है थोड़ा सा टेस्ट के लिए। और यहाँ पर हमने नॉन स्टिक पैन गर्म करने के लिए गैस पर पहले ही रख दिया था और जैसे ही गर्म हो जाएगा ना तभी हम इसमें दो चम्मच भर के जो है ना इसमें ये बैटर डाल दूँगी। और इसको जब ऊपर से थोड़ी इसकी सतह हल्की सी ड्राई हो जाएगी उसके ऊपर ऑयल का ग्रीस कर देंगे और इसको पलट लेंगे। ये देखिए एकदम डोसे की तरह जैसे ये तैयार हो जाएगा। दोनों तरफ से अच्छे से थोड़ा थोड़ा सेक लेंगे और बस इस तरह से सारे जो है ना रैप हम इस तरह से बना के तैयार कर लेंगे।
और अब हम एक एक रैप लेके और इसके अंदर बीच में रखेंगे हम स्टफिंग। एक डेढ़ चम्मच के करीब मैं इसके अंदर ये जो आलू वाली स्टफिंग बनाई है ना वेजिस वाली, वो उसमें डाल दूँगी और उसके ऊपर डाल दूँगी मोज़रेला चीज़। तो यहाँ पर मैं दो चम्मच भर के मैंने इसमें चीज़ डाल दी है। यहाँ पर मैंने मैदे और पानी से जो है ना इसका एक ग्लू तैयार किया है, जो कि मैं इसको इस तरह से लगा लूँगी और इसको जो है ना चिपका दूँगी। तो इसे ये आसानी से चिपक जाएगा और ये जो है ना निकलेगा नहीं। तो ये इस तरह से हमने तैयार कर लिया है। इसके ऊपर हमने मैदे वाला घोल थोड़ा सा लगा देंगे, ब्रश कर देंगे और इसके ऊपर लगाएँगे वाइट और ब्लैक वाले जो तिल होते हैं ना, वो इस तरह से लगा देंगे। इससे क्या होगा, इसमें बहुत ही अच्छा क्रंचनेस आएगा और ये खाने में और देखने में भी अच्छे लगने वाले हैं। तो बस इस तरह से हम सारे पैटी तैयार कर लेंगे। यहाँ पर हम नॉन स्टिक पैन पे ना दो तीन चम्मच ऑयल डाल देंगे और इनको इस तरह से हम जो है ना सेक लेंगे। तो इस तरह से हम सेकेंगे कि दोनों साइड से पलट पलट के सेकते हुए जो है ना उनको एकदम क्रंची कर लेंगे। तो ये हमारी चीज़ पॉकेट एकदम रेडी हो जाएँगी। इसी तरह से हम सारे जो है ना तैयार कर लेंगे। बस फटाफट से बनाइए और ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। ट्रस्ट मी, एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये जो है ना इस तरह से आप देख रहे हैं ना कितना अच्छा सा इसमें कलर भी आ गया है। जब ये अच्छे से जो है ना सिक जाएँगे ना तो इसमें कलर बहुत ही अच्छा आने वाला है और ये खाने में बहुत ही ऊपर से क्रंची क्रंची और अंदर से सॉफ्ट एकदम चीज़ जब निकलती है ना तो ये बहुत ही यम्मी लगता है। तो ये हमारी बेस्ट चीज़ी पॉकेट्स एकदम रेडी हो चुकी है। ट्रस्ट मी, बहुत ही यम्मी बनी है। एक बार इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस अपने फ्रेंड और रिश्तेदारों के साथ मिलकर इस रेसिपी को शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।